महराष्ट में चुनाव की घुषना के बीच एंडिये दलो की आपसी खटपट सुड़कियों में है एक तरफ एकनाश शिंदे और अजीत पवार पार्टी के बीच भीडंत की खबरे हैं तो दूसरी तरफ गडवंदन में सीट शेरिंग को लेकर तरफ की चर्चा इन सब के बीच भारतिय जुन्ता पार्टी अपने किले की चुस्त दुरूस्त कर रही है जी हां बता दे कहा जा रहा है कि एंडिये की खटपट और आपसी टकराहट के बावजूद भारतिय जुन्ता पार्टी सबसे मजबूत इस्थिती में हर्याना की जीत से उत्साहित बिजेपी ने महराष्ट को लेकर भी विरिंग फॉर्मूला खोज लिया महराष्ट में बिजेपी मध्यप्रदेश मॉडल पर आगे बढ़ रही है 2023 की मध्यप्रदेश चुनाव में बिजेपी के खलाफ इसी तरह की एंटी इंकंबेंसी देखी गई थी लेकिन पार्टी ने मद्दान अस्थी काते आते ऐसा खेल किया कि कॉंग्रिस शित हो गई बिजेपी से जुड़े सूतरों का कहना है कि यहां भी इसी तरह की रणीती पर काम किया जा रहा है दिल्चस बात यह है कि महराश में चुनाव के प्रभारी भुपेंद्र यादव और अश्वीनी वैशनक की जोड़ी ही मध्यप्रदेश में भी सक्रे थी दोनों को पाटी ने लोगसभा के बाद महराश में भीजा और भुपेंद्र भीतर घात को खत्म करने में माहिर माने जाते हैं कहा जा रहा है कि बिजेपी के नेता मुंबई और विधर में सबसे ज्यादा गुडबाची में लगे हुए थे भुपेंद्र लगातार इन इलाकों में ही बैठक कर रहे हैं मध्यप्रदेश में जिस तरह से बिजेपी ने जीत हासल की थी उसमें महिलाओं की बड़ी भूमिका मानी गई बिजेपी महराश में भी उसी मॉडल पर आगे बढ़ रही है लेकिन लड़की बहन योजना का श्रे भी बिजेपी अपने खाते में लेधी दिख रही है महराश में कुल 4.6 करोर महिला मत दाता है बिजेपी इसी की बूते खुद को मजबूत करने की कोशिश में जूटी है बिजेपी से जुड़े नेताओं की माने तो महराश में पार्टी का मुकाबला अधिकांश्य सीटों पर कॉंग्रेस से होना है बिजेपी इस चुनाव में 160 सीटों पर लड़ने को तयार है कॉंग्रेस भी 110 सीटों पर लड़ सकती है कहा जा रहा है कि दोनों पार्टीों के बीच करीब 80 सीटों पर सीधा मुकाबला हो सकता है मसलन विधर्ब और पश्चीमी महराश में बिजेपी और कॉंग्रेस के बीच की मुख्य मुकाबला होना है लोगसबा में भी ऐसा ही हुआ था बिजेपी ने इस बार इन इलाकों में कॉंग्रेस को द्वस्त करने की रननीती तैयार कर ली है पार्टी हाड हिंदूत्व के साथ-साथ विधर्ब में भी कॉंग्रेस के श्रासन काल के मुद्दे को उठाए की विधर बे लाके में बिजेपी की मदद परदे के पीछे आरेसेस भी कर रही है मुंबई और नागपूर में संग और बिजेपी के बीच इसको लेकर कई दौर की मीटिंग भी हो चुकी है बदादे कि बिजेपी टिकेट वित्तरर में भी साफधानी बरतरी है पार्टी ने सीट वटवारे के साथ जिताओ उमिदवारों को भी फाइनल कर लिया है कहा जो रहा है कि एक दो दिन में इनमें से अधिकाश उमिदवारों के नाम फाइनल कर लिये जाएंगे बिजेपी पहले उन सीटों पर नाम फाइनल करेगी जो सबसे ज़्यादा कमजोर इस्थिती में है मध्यप्रदेश की तरह ही टॉफ लेवल पर डैमेज कंट्रोल का जम्मा अमिच शाह के पास है शाह पिछले एक माइने में तीन से ज्यादा दौरा कर चुके हर मीटिंग के बाद शाह बंद कमरे में नेताओं से फीड़बैक ले रहे साथी इन बैठकों में भी गुडवाजी छोड़ पार्टी के लिए काम करने की नसीहत दे रहे है इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ रहा है कमेंट बॉक्स पर बता है तब तक लिए देखते रहे हैं लाइव टीवी निव्स